H P U B Ed entrance 2021 के लिए एक क्लास एक होगी। आने वाले टाइम में आपको काफ़ी सारी क्लासेस इस चैनल पर देखने को मिलेंगी, सब्सक्राइब कर लेना। अगर आप इस पीडीएफ फाइल को प्राप्त करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं। National Education Commissions और कमिटीज़ जो हैं उनके क्वेश्चंस हम हम डिस्कस कर रहे हैं। आप सभी को पता है कम से कम 20 क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। क्वेश्चन है, सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन जो है इसको कब एस्टेब्लिश किया गया था? तो हर एक क्वेश्चन को खुद अटेम्प्ट करिएगा वीडियो को पॉज करके। चार ऑप्शंस आपके सामने रहेंगे और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा सी ऑप्शन, उन्नीस सौ बावन। उन्नीस सौ बावन में माध्यमिक शिक्षा आयोग जो है उसकी स्थापना हुई थी और ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट हो चुका है। दोस्तों हम वो क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं इस वीडियो में जो पिछले दस सालों से लगातार रिपीट हो रहे हैं, तो ध्यानपूर्वक देखिएगा सारे क्वेश्चंस। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा ऐसा आयोग है या फिर पहला आयोग जिसने जो प्राथमिक शिक्षा है उसके विकेंद्रीकरण के ऊपर काम किया है? तो चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। हिंदी में भी बता रहा हूँ प्रश्न और इंग्लिश में आप सभी के सामने है, तो वीडियो को पॉज करके सोचिए इसका आंसर। तो दोस्तों ये आयोग रहा है हंटर आयोग। आप में से कोई कमेंट करके बता सकता है स्टूडेंट कि ये जो हंटर आयोग है ये किस बरस हमें देखने को मिला था? एग्जैक्ट ईयर इसका बताइए ज़रा। ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार रिपीट होता है। सबसे पहले तो अगर आप किसी शिक्षा से संबंधित किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो यूजीसी के बारे में ज़रूर पढ़ो। यहाँ से काफ़ी सारे प्रश्न बनते हैं। यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, तो ये जो दोस्तों यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है इसके चेयरमैन कौन है पहले, फर्स्ट। लेटेस्ट कौन है ये तो करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, इसके बारे में तो क्वेश्चन ज़्यादा नहीं आते, लेकिन फर्स्ट चेयरमैन कौन था ये क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। तो आपको नाम याद रखना है प्रोफेसर एस एस भटनागर, तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अब ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये जो यूजीसी है दोस्तों इसका गठन जो है किसके सुझाव पर किया गया था, यानी कि किस आयोग के सुझाव पर यूजीसी बना है, ये आयोग किस आयोग के सुझाव पर बना है? तो चार ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर जो होगा इसका वो होगा doctor Sarvepalli Radhakrishnan commission, first vice president of India, ठीक है, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, याद रखिएगा।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है एग्जाम्स में। दोस्तों अठारह सौ चौवन ईस्वी में जो शिक्षा नीति है उसकी घोषणा किसके द्वारा की गई थी? अगर आपने एक क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा होगा कि वुड्स डिस्पैच किस ईयर आई थी, तो आपको भली भांति पता होगा अठारह सौ चौवन। तो अठारह सौ चौवन में एजुकेशन पॉलिसी जो है ये डिक्लेयर की गई थी चार्ल्स वुड के द्वारा। तो फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही है इसका। यह भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। और जैसे आप देखते हो कमिटीज़ एंड कमीशंस जो हैं वहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चंस आते हैं। तो ये जो हार्टोग कमेटी है इसकी रिपोर्ट हमें उन्नीस सौ उनतीस में देखने को मिली थी। तो दोस्तों इसने जो सुझाव दिया था कि क्या करना है, एक ऐसा सिस्टम बनाना है कि इसमें इस टाइप के स्कूल जो होंगे इनको क्या करना है, बदल देना है किसमें, community development centre for rural upliftment. जो ग्रामीण इलाके हैं उनको दोस्तों अपलिफ्टमेंट उनकी करनी है, उनको ऊपर ले जाना है, उनका लेवल हाई करना है। तो प्राइमरी स्कूल बिल्कुल सही होगा। प्राइमरी स्कूल्स जो हैं उनको ही ट्रांसफॉर्म करना था community development centre for rural upliftment के रूप में। तो बस ये याद रखना कि रिपोर्ट जो है उन्नीस सौ उनतीस में आई थी हार्टोग कमेटी की। तो यहाँ से क्वेश्चंस कई बार बने हैं। यह भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो वुड्स डिस्पैच है अठारह सौ चौवन वाली, तो इसके तहत क्या हुआ था, इसका जो सुझाव आया था, तीन विश्वविद्यालय जो हैं ये स्थापित किए गए थे भारत में। बस इन तीन विश्वविद्यालयों का नाम आपको पता होना चाहिए, तो ध्यान देना सभी के ऊपर। एक था कलकत्ता, आज के टाइम में कोलकाता आप बोल सकते हो, और दूसरा था बॉम्बे, आज के टाइम में मुंबई है ये, और तीसरा था मद्रास, आज के टाइम में चेन्नई है। तो यहाँ पे ऑप्शंस को ध्यान से देखो, थर्ड ऑप्शन जो है इसी में हमें ये देखने को मिल रहा है, तो ये याद रख लेना, इंपॉर्टेंट है। वुड्स डिस्पैच अठारह सौ चौवन के तहत ये तीन विश्वविद्यालय जो है स्थापित किए गए थे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। बस यहाँ पे एक टेस्टिंग हो रही थी कि आपका रिस्पॉन्स कैसा आता है। अगर आप सभी का रिस्पॉन्स अच्छा आता है, हम यहाँ पे टारगेट करेंगे 500 लाइक्स का। अगर 500 लाइक्स आपके आते हैं इस वीडियो में तो इस सीरीज़ को फ्री ऑफ कॉस्ट कंटिन्यू रखा जाएगा। ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस किए जाएंगे डेली बेसिस पर। तो टारगेट को पूरा करो और पीडीएफ फाइल्स वगैरह या स्टडी मटेरियल चाहिए हो तो व्हाट्सएप करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय हिमाचल।